अब जैसे दर्वाज़े पर नजर गई एक लड़की थी ओहाँ पर रोशनी थी पर उस लड़की के ऊपर थोड़ा अंधेरा सा था और लड़की नौमल बिल्कुल शांत आज का हॉरर किस्सा भी बहुत मत्यदार है बहुत जानदार है तो तुम एंड तक वीडियो को जरूर देखना और जो भी इस चैनल पर नया है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और अगर तुम्हारी भी कोई स्टोरी है तो तो मेरे साथ इंस्टाग्राम पर नीचे शेर कर स तो मैं time waste नहीं करना चाल दौकि इस्टोरी बहुत बड़ी और बहुत इंट्रेस्टिंग तो मैं चाहता हूं कि तुम एंड तक जरूर देखना खोर । टाइम वेश्टि sûr करते हां जल्दी से तो आध का जो किस्सा हमार साथ शेर करना इंशेर पर शगून ने शेर करा है, शगून यूपी से बिलॉंग करती है, यूपी के छोटे शहर से आदमगर से बिलॉंग करती है, पहले मैं शगून की फैमली के बारे में बता देता हूं, शगून की फैमली में उसके mom, उसके dad और वो तीन बहाइब हैं, एक सबसे बड़े भाई ह एक बीच वेला भाई है और फिर शगून है शगून सबसे छोटी है और शगून फिलाल नीट की प्रेपरेशन कर रही है बट मैं थोड़ा सा ना बीफ देता है इनके बारे में जो शगून का सबसे बड़ा भाई है वो पारनॉर्मल अक्टिविटीज होगी इंची जो मैं बिलीव नहीं करता और शगून है इंची जो मैं बिलीफ करती है उसका मानना ऐसा है कि एक पॉजिटिव एनरजी है तो एक एक नेगुडिटिव एनरजी भी है अगर तुम नेगइटिव एनरजी को जब तक तंग नहीं करोगे तो तब तक वो भी तुम्हें तंग नहीं करेगी, उसका मानना ऐसा था, बट जब उसके साथ ये इंसिडेंट हुआ है, जो मैं तुमें आगे बताऊंगा, उसके बाद उसका नजरिया पूरा बदलिगा इंजी जो को लेकर, और इसके वन ऐसी है ना, कि थोड़ा थोड़ा डरना, ज्यादा लोगों से इंटरेक नहीं करना, और जितने भी पारनॉर्मल एक्टिविटीज जैसे चीज़े होती है, जैसे होरर एक्टिविटीज करनी, इन सब से दूर है अगर स्कूल वगारा में कोई इन चीजों के बारे में बात कर रहा है, या करने के बारे में सोच रहा है, उन से दूर है उसकी फैमिल यह आदमगड में, वहाँ नीट की प्रेप्रेशन के लिए कोचिंग सेंटर अच्छे नहीं होगे, तो इसको लखना हुजाना पड़ा, कोचिंग के लिए नीट की, अब जब लखना हुजाती ना, वहाँ ये एक हॉस्टल में रहती है, वहां यह सारा का सारा incident हुआ है, उस hostel का incident है, तो अब main story शुरू करते हैं, जब अपनी प्रश्यू खतम करने के बाद, पहली बार hostel जाती है, तो यह इसका first time था जब अपने comfort zone से बाहर निकली, तो सबसे पहले तो जब यह वहा गई, तो इसको शर्वाइव करने में बड़ी कि अकेले रहना, ठीक है, अकेले सोना, अकेले सब कुछ manage करना, यह सब कुछ उसके लिए नया था, पर जब कोई person अपने comfort zone से बाहर जाता है, तो इसको हर चीज की habit पर जाती है, वो habitual हो जाता है, तो यह जिस hostel में गई, उस hostel के जिस room में गई, वहाँ पर दो लोग थे sharing में एक शगून और एक इसकी partner, वहाँ जितने भी rooms थे, वहाँ पर न सारे sharing में राते थे, तो जिस hostel में गई, जिस room में गई, वहाँ पर यह sharing में थी, एक लड़की थी और एक यह थी, जो भी इनका hostel था ना पूरा, वहाँ पर एक room में दो दो लोग राते थे, sharing में, तो अब इनका hostel कैसे है, पहले में बता देता हूँ, इनके hostel की एक building ऐसी है, एक building यह है, और बीच में ऐसे zigzag पोड़िया है, और इनकी जो building जैसे यह building है, यही similar mirror building सामने है, और ना यह building के ना rooms कैसे बनाए है, फ्लैट है, एक फ्लैट, दो फ्लैट, तीन फ्लैट, चार फ्लैट, प आज महीने, आठ महीने बीत गए, सब कुछ सही निकला, इसको हर चीज की आदित पड़गी, अच्छे से खेल कूद रहे हैं, अपनी पढ़ाई कर रहे हैं, दिल लगा के coaching जाते हैं, सब कुछ, आठ महीने बीतने के बाद, तीन महीने बाद इनका NEET की exam थी, तो इसने क्या सोचा, तीन महीने रहे हैं, NEET की exam को, मैं अपना room change कर लेती हूँ, एक single room ले लेती हूँ, जिसमें मैं अकेली रहूँ, साथवाला partner ना हूँ, मतलब इसको दोनों की payment इसी को घरनी पड़ेगी, और ही अकेली रहेगी, ताकि अच्छे से preparation कर ले, और NEET की exam के लिए होजे, तो इसने change कर लिया room, चलो ठीक है, अब इसने तीन महीने अच्छे से बढ़ाई करी, NEET की exam आ जाता है, इसने दिया, यह hostel आती है, और hostel से सीधे आदमगड को चले जाती है, और जब यह घर पहुंचती है, तो इन्हा सबसे बहले करती है, अमना caution paper निकालती है, उसमें मार् हो रहे है, यह clear नहीं कर भाएगी इस बार, तो यह क्या सोचती है, कि मैं वापस जाती हो hostel, अपनी coaching स्चार्ट करती हो, और preparation शुरू करती हो, तो यह तीन-चार दिन बाद वापस चलेगी लखना हो अपने hostel में, अब जब यह hostel जाती है, पूरे hostel में एक भी बच्चा नहीं है, एक भी लड़की नहीं है, अब यह जाती है अपने पहले वाले रूम में, फ्लैट टमबर फाइव में, जहां पर यह शेरिंग में रहती थी, आठ मैने अपने दोस्त के साथ, तो यह उस रूम में गई, अभी तब पूरा पूरा hostel ही खाली बढ़ा था, दस के दस फ्लै पर थोड़ा उदास फील कर रही है, तो वो पुरा और ही ना बड़ा नेगिटिव सा लगा इसको, ठीक है, तीन दिन बीत ही है, अब क्या होता है, इनके ऑनर भी जो पूरे hostel के ऑनर थे, वो भी सबसे नीचे वाले फ्लोर पे रहते थे, ऑनर उनकी वाइफ उनके दो बच् है, तो तो उसकी एंट्री ले लेना, और ना गेट बंद ही रखना ताकि कोई अन्नोन बंदा अंदर ना सके, तो शगुन कहते है, ठीक है, अब थोड़ी देर बाद में शगुन के ओनर की कॉल आती है, कि एक लड़की आ रही है, उसकी एंट्री करा लेना, और फिर गेट बंद कर देना, तो शगुन कहते है, ठीक है, शगुन का अनर कहता है, वो 10th flat number पे जाएगी, तो शगुन कहते है, ठीक है, तो वो लड़की आती है, नहा, तो यह हाई हैलो करते है, और नहा अपने रूम में चले आती है, flat number 10 में, क्योंकि यह लड़की वही थी नहा, पहले जाना है, फिर बढ़ाई करनी है, तो इसको वही आदत पढ़ी भी थी, तो यह एक डेट बचे तक पढ़ रही थी, तो डेट बचे इसको ऐसा फील होता है, कि छट पे कोई चल रहा है, मतलब ऊपर कोई चल रहा है, यह flat number 5 पे रहती थी, यानि 3rd floor पर, तो इसको लगा कि अब इसको लगा, जो लड़की आई है, वो इसके उपर आले flat में है, तो इसने यह सोचा, अपने मन में बोला, कि वो शैचा उपर आले flat में, अब थोड़ी देर बाद ना, दौड़ने के वाज आ रही है, उपर आले floor पे, तो वो कह रही है, यह दौड़ के और ही है, अब तो सोने से पहले थोड़ा dance कर लिया, या exercise कर लिया, फिर सोगे, तो इसको लगा, वो भी dance वगएरा कर रही है, तो इसलिए वाज आ रही है, अब आवाज आ रहती है, तो यह सोगी, तो उस जिन यह सोगी, ठीक है, अब नेक्स जे ना, इसका first जे था coaching का, तो जैसी coaching पे ज समान देने की, फिर उसके पर coaching जाओंगी, तो शगून पे अंदर चलेगी समान देने, तो शगून रहती थी flat number 5 पे, यह first floor का flat number 1, यह 2, 3, 4, 5, यह यहां पर रहती थी, 6, 7, तो इसको लगा, यह flat number 7 में होगी, फिर 8, 9, 10, और जब कि वो थी 10 flat number पर, तो क्या होता है, यह अपने से उपर वाले में जाती है, 5 से उपर वाले में, 7 में जाती है, देखती है, ताला लगा हुआ है, और जब कि पूरे hostel के rooms गारा खाली रहते थे, तो ताला नहीं रहता था किसी में, तो उस पे ताला लगा था, तो यह समान लेके नीचे आगी, इसने नीचे रख दि और उनकी वाइफ को भावी, तो इसने गा, भाईया, उसके रूम पे ताला लगा है, श्याद वो मौनी में सुबे सुबे निकल गी, तो मैं तुमारे रूम के बाहर रखनी हुआ है, तो तुम दे देना, तो भाईया गते है, तो यह चलेगी, अब जब शाम को यह वापस होते हिरल, तो वही पर होते है, तो भाईया, तो इसने गा, भाईया, वो तो अपने रूम में थी, तो इसने का, भाईया, नहीं मैं देखकर होती हूँ, तो इसने का फिल्ट Progress Went Lead, और रौम में गई थी, तो इसने का फ्रफाइब सेवन, तो प्लैनमर सेवन में नहीं है, व यह भी अपने मन को समझाने लगी, शायद ना भगल में भी लड़कों का होस्टेल है, तो शायद वहाँ से वाज आ रही होगी, या तो फिर वो अपने रूम में कर रहे होगी, कुछ भी, तो यहाँ पर रवाज आ रही होगी, अपने आपको मन ना लिया, तो इसने का, ओके समान उसको दे देना, तो उसने समान लिया, फ्लैट नंबर 10 में वो दे कर आगी, तो अब यह भी समान दे कर अपने रूम में आगी, तो आप ऐसे एक दिन, दो दिन, पास दिन, साथ दिन, आर दिन बीच जाते हैं, तो अब इसको करीबन 10-11 दिन हो चुके हैं, उस पूरे होस्चल में रहते हैं, अब क्या होता है, यह अपना पूरा का पूरा समान लेकर आगी थी, अपने रूम का, तो इसने पहले सेट नहीं कर रहा था, तो पूरा समान जब इसको मिल गया, तो इसने आज सेट करा, 8-10 दिन बाद, पूरा रूम की पूरी की सफाई कर दी, पू जब इसके नीद खुली ना रात को, यह ऐसे बैठी वी थी, ऐसे लेटी वी है, जैसे इसके नीद खुली ना सामने दरवाजा था, अब जैसी दरवाजे पे नजर गई ना, एक लड़की थी होहाँ पर, रोशनी थी पस उस लड़की के उपर थोड़ा अंधेरा सा था, औ यह वीडियो भेजी थी शगुने, मैं तुम्हे इसके फ्लैट की और जो इसको जैसे लेटी थी उस वले एंगल पे इसने मुझे वीडियो भेजी थी, मैं वो तुम्हार सब पहले शेर करता, तुम वो देखो पहले, एक पीच में स्टेर केस है, पिर आमने सामने दो फ्लै से मेरा फ्लैट नंबर 5 हैं इस वेड़ थे वाश्रोम से और अगल बगल दो रूम से ये मेरी फ्लैट मेट का रोम मेरे रोम की एंटरेंस है और करने के बाद यह मेरा टेबल है और यह जब यह इंसरमेंट हुआ था तब ये पर नहीं था तब यह अल मिरा इधर कहीं बाख यह इन पर एक दूसरा वाई था क्या था कर तो उसे पर दूसरा बेट था वो रटा नहीं था तो वो बेड यहीं पर था यहां बर और यह बेड ऐसे लगा हुआ था जैसा अभी है मैं इस बेड था उस friend मैं एसे बेड वर्ही थीं उस दिन रात मैं मुझे ताइम नहीं थाइनजे क्यों के मैं बंतुट फुर्ज ज्वहां ऐसे कोर दो रहां ज़्या मेनेन खोल इन मेरा वो और यहां जामें पर दो मौली दो मेरा और और जो जिल्वादय कर जें जिन जहां से पीछे, जहां से दर्वाजे का एज है, जहां पर हिंज लगा है, वहां से एक लड़की खड़ी है, बिल्कुल डार्क, सुन्दर है, बाट काफी टार्क यानि, मैं नहीं होता है कि कोई अंधेरे में खड़ा है, जब कि लाइट सारी जल रहे है पर उसके अंधेरा है बहुत सुन्दर सी, बहुत सुन्दर सी बहुत प्यारी सी स्मायल दे रही है, और मुझे डिखर रही है वबंदी बिल्कुल, तो ये शबगुन नहीं शेर करा था उसका फ्लैट और उसकी वह पोडियां कैसे जाती है उपर को, और वो किस रूम की तरफ से देख रही थी, क तो छोचा है कौन लड़की कि वह लग रही है कुछ भी अलग नहीं सिंदर सी त्र December करे प्रकुटि अपर रोशनी के लोशनी बहुत है तो तीन चार सेकंडDaink when Serious presentation में डोर जो है फ्लैट का उसको तो मैंने कुंडी लगाई थी साथ वाला जो रूम है उसमें भी दो रूमेट्स होनी चाहिए पर कोई है नहीं पूरे फ्लैट में पूरे होस्टल में कोई ही नहीं एक लड़की हो फ्लैट नंबर 10 में है यह कौन है तो उसके माल में एकदम से सेव कर रही थी शगुन ने तो इसने बजाई एक दम हनमान चाली सा बजने लगी अपर डर गी अंदर वंदर डर जाता है और डरी डर में अबंदी की आवाज निकलती है और ना वो कुछ एक्टिविटी कर बाता है वो हनमान चाली सा बज रही है मनी मन में मूग के बाहर खड़ी है हील भी निरी है इसकी तरफ देख रही है इसने आखे चुरा ले अपनी और ना इसने क्या कर जल्दी से मम्मी को फॉन मिला दिया और यहर मान के धरती जारी है यह इनमान चाली सा बढ़ रही है और इसके मोम ने फॉन पिक करा इतनी रात को यह फोन आया है और तो इसके मॉम्मी को इतना बोला, मुम्मी मेरे रूम के बाहर से एक लड़की मुझे देख रही है, में डोर बंद है, साथ आले रूम में कोई निया, पूरा होस्टल खाली है, यह लड़की कहां से आई, वो मुझे देखकर हसी रही है, उसके मॉम भी डर गी, क्योंकि देख जल्दी से फॉन करा ऑनर को, वो थेनी उनकी वाइव थी, ठीक है, उनकी वाइव को कॉल करके कहा कि लड़की उपर अकेलिये, उसके रूम में उसको कुछ देख रहा है, क्या हुए कुम देखो, क्या हो रुक है, कुछ करो सकी है, अपना वो मुस्लिम थे तो वो थोड़ी उसको आवाज आ रही है शगुन को कि कोई स्टेल्स की तरफ से आ रहा है खाली था पुर आश्चल तो आवाज गुशती है कि एक आवाज आ रही है किसी की अब वो बोलते वे आ रहे हैं तो उन्होंने नौक करा उसकाड़ों क्योंकि शगुन ने पूरी आख से बंद कर ली कि वो देखी नहीं रही थी क्योंकि वो इसको कॉंटिनस देख रही थी तो नौक वा एक बार दो बार तीन बार तो भार से वाज आई मैं मतलब ऑनर बोल रही हूं तुम दरवाजा खोलो कुछ ही नहीं है तो इसने जैसे आख ओपर देखा कुछ नहीं जल्दी से गई डो खोला और भापी की साफ चलेगी अब भापी को इसने बताय इसमें बताया इससे बहुता नहीं हो पे डरी गी और फिर उसके बाद आज ही देखा मैंने बहुत डरगी हो तो ना पूरी रात ऐसे रहे और सोगे कब आख लगी पता नी पर एक रीजन था बहुत बड़ा रीजन था ये वीडियो 30 मिनट से उपर गी थी और मेरा जो लैपटोप है उसके उपर में 30 मिनट से उपर की वीडियो एडिट करी नहीं सकता हूं क्योंकि मेरे ऑफिस के सॉफ्ट्रेवर भी उसके अंदर काफी ज्यादा बड़े बड़े स सकता फिर एक्सपोर्ट करना तो पॉसिबल नहीं था इसलिए मुझे इसको दो पार्ट में डालना पड़ा 15 मिनट का आज 15 मिनट का अज 15 मिनट का कल और second यार काफी सारे लोग कह रहे थे कि जो वॉइस क्वालिटी है न स्टोरी टाइम की वह अच्छी नहीं है और मैं एक तुम सारे भी अपना कॉंटिबिशन दे सकते हो चैनल के लिए अगर तुम सबको भी कॉंटेंट पसंद है तो तुम सब भी थेंक्स बटन का यूज जरूर करना और अपना कॉंटिबिशन जरूर देना तो यार कल का व्लोग भी जरूर देखना मैं बाकी का पार्ट बचा अधिकर